सिरी गाणी सिका सुम्रन करके माई सारदा रही मनाई कंठ बिरा जो बीड़ा बाद नी बिगडी दैयो बात बना जै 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 सिरी राम रगपती मेरी हर दम करो सहाराम भक्त सिरी हनुमान के कंजो आज रही गुड़गा जब जब पाप बढ़े धर्ती पर जन मिलाई तब तब भगवान जिस पापी के अन्तिक लाने लिये नरायन जन में बता राम रूप में जो जन में हैं हाट लिये हे धन से उठा जिस अमको राजारा वणने बांधे लिया से रहाने ला जिस अमको राजारा वणने जिस अमको राजारा वणने बांधे लिया से रहाने लाए उन्ही अमराज के हाथों देखो काल दसानन पर मलरा जूट और अहंकार प्रबल जब अगर किसी पर जाते चाय बुद्धी पहले हर लेते हैं मूढ मती कच समझ नपा भिवी सण को जब मिली सूचना रण भूमी में दोड़े आए ब्रभूराम कुछ समाचार है आप कहे तो देऊं बता रावाल का जो जेश्ट पुस्त्र है नामे हिंद्री जीत बतलाए पासन कुम्भला लंका मंदिर पहुचा है तब करने जाए धिर ललकारा है लच मनने और सभी से कहा सुड़ा धिर ललकारा है लच मनने धिर ललकारा है लच मनने और सभी से कहा सुड़ा कहीं भी इंद्र जीत तब कर ले जीवान उसका बचेगा ना तब वो लेलच मड़ से भिवी सन जोगर तब पूरा हो जा इंद्र जीत नहीं मरे किसी से वह दुनिया में अमर हो जा जोगर पूरी हो ये तपास्या तब फिर बात वनेगी नाई करो उपाई प्रभू कुछ ऐसा उन तपास्या ना हो पाई अहां की बाते यही रहने दो अब आगे की बात सुना ध्यान से उठकर बंबं भोले उठ गौरा से कहा उचार ध्याने में देखा हनुमान को ज्याने में देखा हनुमान को ज्याने में देखा हनुमान को रहेन कुमभला मंदिर जाई हे बनवास में रामिक सेवा के वी रहेन जैसा कोई नाई सिरी रामिकी सेवा करने रुद्र लाई अवतार बता रूप ग्यार वाधर बजरंगी गौरा को सिव रही सुना चैत सुकल की रही पून मा रहे के सिरी वानर राज बड़ा हिब्या गुलमन था उस दिन राजा के सिरी का बतला बंबं भोले की किरपा से अंजनी जिन का नाम कहा जन्म पुत्र को देने वाली रही अंजनी जी बतला चाहे रहे थे सकती देना अंजनी पुत्र को खुद भगवान चाहे रहे थे सकती देना चाहे रहे थे सकती देना यंजी नी पुत्र को खुद भगवान सकती धारण कोन करीगा इतनी छमता किसी में ना इस बेचार में ब्याकुल थे सिव बबन देव वहां गई प्रगटार कहते आपको ब्याकुल देखा इसलिए यहां पर पहुँचे आई इस पर बोले हैं सिव संकर बबन देव से कहा सुना समीप इस कंधा के बन में माते अंजनी जो कहलाए मेरे अंस को जन में दे रही जो के सिरी के पुत्र कहा लेकर मेरी दिप सकती को तुम बालक तक दो पहुचाए और यह छमता नहीं किसी में जो सकती धारण कर पाए और यह छमता नहीं किसी में और यह छमता नहीं किसी में जो सकती धारण कर पाए इस पर बोले पबन देव फिर हम सकती को ले कर जाएं फिर बोले भोले शिव संकर पबन देव दूहर बरदान बहुत प्रसन आजमन मेरा मुह मांगा बरदेऊं गहाए बोलो क्या परदान चाहिए फिर कहें पबन देव हर साथ रभू अगर बरदेना चाहो मेरी बात सुनो चितला कोई रंग ना रूप है मेरा मेरा नहीं कोई आगार केवल आपके अंस रूप को पुत्र में कहकर सकूप कार तब बरदान दिये सिव संकर पवन देव से कही सुनाए तब बरदान दिये सिव संकर पवन देव से कही सुनाए तब बरदान दिये सिव संकर पवन देव से कही सुनाए के सिरी नंदन संग पालक को पवन पोत्र सब कहेंगे जाए भोले ले अपनी सक्ती तब पवन देव को दाई गहा जाओ सिख्र तुम सक्ती लेकर जन्म का समय गया या वियाय किये इस मरण प्रभूराम का और सिव संकर कहती उचार आपकी सेवा करने है तू मेरो अंस लेत अवितार आप विराजो हिर्दे में उसके अंजिन नंदन जो किहलाज स्यमें आपकी खोज करेगा शमें आपको ले पेचान जिन्हें बीर बजरंग नाम से जाने गाया है सकल जहान जिन्हें बीर बजरंग नाम से जिन्हें बीर बजरंग नाम से जाने गाया है सकल जहान खड़ी जन्म की फिर हे आई पाबन समय गया तब आज जन्म लिये है जब बजरंगी नंगल का सुब दिवस कहाई बॉनर राज केसरी के घर अनहाद बाजे बाजे महान जब यह देखे राजा केसरी बहुत आई खुस मन में हो जाई फूलन बरसा देविकरत है चहुद सजै जैकार सुनाई माई अंज ना खूब दुलारे जे हो अंज नी सुत्रहन मान उसी समय दल खर दूसन का किया याक मड़ वहाँ पर आई तभी दिप सक्ती को ले करे बाबन देव पोहुचे है आँ तभी दिप सक्ती को ले करो पबन देव पोहुचे है आई उसी समय फिर पबन देव ने हनमत को दई सक्ती गहाई जै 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 शिरी रामे फुकारी फीर पबन सुत्जो के हिलाई पबन देव उड़ने की सक्ती हनुमान को दिये जाई फिर पोहुचे हनुमान तिलाल जी जहां सक्त्रुओं को दल याई अपनी सक्ती से पजरंग ने दिया सक्त्रु दल खोजे मिटाई अव्यांगे की सुनो हकीकत जब हनुमान को भूक सतार केती मां अंजनी बजरंग से अभी देती जाकर फल लाई उस छण देखा सूरे देव को हनुमात बहुत खुसी हो जाई उस छण देखा सूरे देव को उस छण देखा सूरे देव को हनुमात बहुत खुसी हो जाई मन में सोचा उत्तम फल है इस से लूंगा भूक मिटाई उड़ी पवन सुत आसुमान में सूरे देव को लच्छी बना नीचे राहे अंजनी देखे बजरंगी को रही पकार उड़ते उड़ते हनुमान तब सूरे देव के सनमुक जाई फल समझ कर सूरे देव को निगल गए तब सिरी हनुमान हो हो कर मची स्वर्ष्टी में अंधिकार हर ओर दिखा देव सवै संकट में पड़ गए गई अंधियारी काली छा राजा इंद्र के पास पहुच कर देव रही सब विथा सुना राजा इंद्र के पास पहुच कर राजा इंद्र के पास पहुच कर देव रही सब विथा सुना राजा इंद्र तब बजरंगी से सुरे देव को छोड़ो जाए एक नमानी इंद्र देव की बजरंगी मन में हरसा इंद्र के तकर बात नमानी बनर तेरा बुरा हो जाए बजर से किया प्रिहारी इंद्र ने सुरे देव गई बाहर याए मुर्चित हो गई बजरंगी तब पवन देव हें रही सभाल किस किंधा में पुत्र की चिंता मा अंजनी को रही सता लेकर पहुचे पवन देव तव बजरंग को माता के पास पवन देव ने मा अंजनी को सारा हाल दिया बत लाए पवन देव ने मा अंजनी को पवन देव ने माय अंजिनी को सारा हालिदिया समझाई आगे बोले पवन देव ता इंद्र नदीना बजर चलाई जब तक इंद्र देव नायाबे मूर्चित रहे बीर हनमार इस परमाता अंजिनी बोली इंद्र भला क्यों यहाँ पर्यार हो गई पवन देव तव क्रोधिते माय अन्य जी से कहत सुना रोकूं अभी बायू का बहना तो रती ही सब सर्ष्टी था मजार उनने लगी सास जब देखो सारे देव गई अकुला आया इंद्र का सेना पति तव देव राज से कहा सुना आया आपकी ये बजरंग को मूर्छिते पबान देव क्रोधित हो जाया आपकी ये बजरंग को मूर्छिते आपकी ये बजरंग को मूर्छित पबान देव क्रोधित हो जाया रोके दाई है कति बायू की अब यह स्रश्टी बचे गिना इस पर बोले इंद्र देव तव देव सभी हो जाय तयार सभी देव तव मिलकर देखो बहुच गए बजरंग के पास मुर्छा मिटा दई देव राजने हनमत सहसे उठे मुसकार बवन देव ने फिर से सारी रश्टी करी बायू गतिमान सभी देव ता मिलकर बोले जै जै होबे सिरी हनमान माय अंजनी के राज दुलारे जग में तुम साहे कोई नाए प्रभू राम के काज किलाने तब बजरंग हो गई तैयार प्रभू राम के काज किलाने प्रभू राम के काज किलाने तब बजरंग हो गई तैयार इंद्रे जीत का तप खंडित करे निकुम्भला से बाहर लाए हे सिव जी के अंसे ग्यारवे आपका पावे कोई न पार हनमत जैसा भगते नहीं है नहीं है कोई बीर बलवान चारो दिसाए धर्ती गगन भी बोल उठे जै जै शिरिडा उसरी बज रंगी भीर की देखो महिमा जग मैं अग मैं अपार तुम हो सित देव कल युग मैं तुम्रे गुड का वे संसार पिकू लिखे रओ नाम सुमरी के संजो तुम्हारी महिमा गां हनुमान जन्मे की कथा सुना हनुमान जन्मे की कथा सुना जन्मे की कथा सुना